नमस्कार, मैं रंजन सैनी और आप देख रहे हैं Bijnor Express. जनपद बिजनौर के थाना क्षेत्र अफजलगढ़ के गांव रसूलपुर में पथरिया पुल के पास से पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है, जिन पर लूट का आरोप है। पुलिस ने बदमाशों के पास से 315 व 12 बोर का तमंचा सहित एक मोटरसाइकिल बरामद की तथा आरोपियों के विरुद्ध संबंधित धाराओं में मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई शुरू की है। कोतवाली प्रभारी निरीक्षक मनोज कुमार सिंह ने बताया कि एसपी के निर्देश पर लुटेरों व सक्रिय अपराधियों के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान के अंतर्गत सोमवार को रात करीब 10 बजे पुलिस गश्त कर रही थी कि उन्हें गांव रसूलपुर के पथरिया पुल के पास दो लोग नजर आए। उन्होंने पुलिस को देखकर भागने का प्रयास किया, जिन्हें पुलिस टीम ने मुठभेड़ के बाद धर दबोचा। पूछताछ करने पर आरोपियों ने बताया कि वह लूट के इरादे से वहां खड़े थे। उन्होंने अपना नाम छोटे उर्फ फारूक पुत्र यास्मीन कुरैशी निवासी रसूलाबाद व स्थायी पता कुरैशियान बड़ी मस्जिद के पास कस्बा फरीदनगर भोजपुर जिला गाजियाबाद तथा दूसरे ने अपना नाम राजा उर्फ नवाब पुत्र फारूक कलंदर निवासी रसूलपुर बताया। पुलिस ने छोटे के पास से 315 बोर का तमंचा व कारतूस व राजा के पास से 212 बोर का तमंचा व कारतूस तथा एक टीवीएस अपाचे बाइक बरामद की है। आरोपियों ने 4 नवंबर को जसपुर उधम सिंह नगर की पंजाबी कॉलोनी से एक महिला की सोने की चैन लूटने की बात स्वीकार की है। कोतवाल ने बताया कि आरोपी छोटू शातिर किस्म का लुटेरा है। उस पर विजयनगर गाजियाबाद में लूट हत्या के तीन मुकदमे तथा मुरादनगर में चोरी का एक मुकदमा दर्ज है। राजा के विरुद्ध अफजलगढ़ व जसपुर में तीन मुकदमे दर्ज हैं। छोटू तथा राजा आपस में जीजा साले हैं तथा छोटू गाजियाबाद का रहने वाला है तथा छिपने के लिए वह अपनी ससुराल रसूलपुर में रह रहा था, जो यहाँ भी किसी लूट की घटना को अंजाम देने की फिराक में थे। कोतवाली प्रभारी निरीक्षक ने बताया कि आरोपियों को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया जाएगा।
बिजनौर की सभी ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें।